हाय गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा रेसिपी, एकदम मज़ेदार रेसिपी। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो मैं यहाँ बनाने वाली हूँ बंगाली स्टाइल माछेर मुड़ो दिए pui saag। एकदम सिंपल और इजी बताऊंगी, बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं और सच में बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये रेसिपी खाने में। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करना, सब लोग इसे बहुत मज़े लेकर खाएंगे। तो आइए चलिए इसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए Rohu macher matha, मतलब Rohu fish का मुंडी। तो यहाँ मैंने एक Rohu fish का मुंडी लिया है। मैंने Rohu fish की मुंडी को अच्छे तरीके से चार टुकड़ों में कट कर लिया था। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा Haldi powder, थोड़ा सा नमक। इसे ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से हाथों की मदद से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे हमें पाँच मिनट तक रेस्ट पे रखना है। 750 ग्राम मैंने यहाँ pui saag लिया है। Pui saag को बहुत ही अच्छे तरीके से कट करके इसे मैंने वॉश कर लिया है इस तरीके से। ये pui saag का डंडी है, इसे भी मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। 200 ग्राम मैंने यहाँ Pumpkin लिया है, यानी कि कोहड़ा, और एक छोटे साइज़ के Baingan को मैंने कट कर लिया है। एक बड़े साइज़ के प्याज को मैंने इस तरीके से कट कर लिया था। एक कढ़ाई लूँगी मैं, कढ़ाई में मैं फोर टेबल स्पून Oil ऐड कर दूँगी। Oil हमारे अच्छे तरीके से गर्म हो जाएंगे तब मैं इसमें ऐड करूँगी माछेर मुड़ो, जो मैंने मसाले मिक्स करके रखा था। मैं इसे ऐड करके अच्छे तरीके से हमें इसे फ्राई कर लेना है। आप लोग ध्यान रखिए बहुत ही उड़ते हैं, इसीलिए मैं इसे अल्टी पल्टी करके ढक कर थोड़ी देर तक फ्राई कर लूँगी। अच्छे तरीके से हमें इसे फ्राई कर लेना है। फ्राई हो जाने के बाद हमें इसे निकाल लेना है। तो ये देखिए अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। एक्स्ट्रा Oil नहीं लूँगी मैं, इसी Oil में सब्ज़ी को रेडी करूँगी। तो मैं इसमें ऐड करूँगी आधी चम्मच methi, दो गोटी लाल मिर्च और थोड़ा सा Hing। इसे ऐड करने के बाद 10 से 15 सेकंड तक मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी अच्छे तरीके से चम्मच मदद से चला के। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हमें इसे थोड़ी देर भून लेना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज, जो प्याज मैंने कट करके रखा था सारे प्याज को मैं एक साथ ऐड कर दूँगी। प्याज ऐड करने के बाद हमें इसे थोड़ी देर भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। प्याज हमारा लाइट ब्राउन हो जाए तो उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी Baingan, कोहड़ा और ये pui saag का डंडी। इसे मैं ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से हमें इसे चला देना है और अच्छे तरीके से हमें इसे भूनना है दो से चार मिनट तक। सब्ज़ी हमारे थोड़े फ्राई हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी मसाला। तो मसालों में मैंने लिया है एक चम्मच Jeera powder, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच Dhaniya powder, एक चम्मच आमचूर पाउडर, आधी चम्मच Garam masala powder और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच Haldi powder। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। मैंने यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। इसे ऐड करने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से हमें सब्ज़ी को भून लेना है। मसालों को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर देना है चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से सब्ज़ी को हमें भूनना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़े साइज़ के टमाटर को मैंने कट कर लिया था, उसको मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। टमाटर ऐड करने के बाद हमें सब्ज़ी को अच्छे तरीके से भूनना है। दो मिनट के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी pui saag जो मैंने कट करके रखा था। तो pui saag को अच्छे तरीके से मैं ऐड कर दूँगी। सारे pui saag को हमें इसमें ऐड कर देना है। अच्छे तरीके से अल्टी पल्टी करके साग को हमें चला देना है। आप लोग याद रखिए इसमें पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि साग में से ऑलरेडी पानी निकलते हैं। अच्छे तरीके से मैंने इसे चला दिया। अब मैं इसे ढककर पाँच मिनट तक छोड़ दूँगी मीडियम फ्लेम पे कुक होने के लिए। पाँच मिनट के बाद जब मैं ढक्कन खोलूँगी तो ये देखिए साग में से ऑलरेडी पानी छोड़ चुके हैं और अच्छे तरीके से साग हमारे पक रहे हैं। तो एक बार फिर से मैं इसे अच्छे तरीके से अल्टी पल्टी करके चला देती हूँ। उसके बाद साग को हमें चम्मच की मदद से अल्टी पल्टी करके इस तरीके से भूनते रहना है। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करने के बाद मैं इसमें आधा चम्मच शुगर ऐड करूँगी। शुगर ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से मैं इसे फिर से चला दूँगी। उसके बाद हमें इसे ढककर 10 मिनट तक छोड़ देना है सब्ज़ी को गलने के लिए। 10 मिनट के बाद मैं इसे खोल कर चेक करूँगी। ये देखिए सब्ज़ी हमारे अच्छे तरीके से गल चुके हैं। तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी माछेर मुड़ो। माछेर मुड़ो ऐड करने के बाद हमें इसे हल्के तरीके से चला देना है। उसके बाद हमें इसे ढककर 10 मिनट तक छोड़ देना है कुक होने के लिए। 10 मिनट के बाद मैं इसे खोलकर चेक करूँगी। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से गर्मा गर्म हमारा सब्ज़ी रेडी हो चुका है। दो मिनट तक ऐसे ही मैं स्लो फ्लेम पर छोड़ दूँगी। अच्छे तरीके से पानी जो है वो सूख जाए। उसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो यहाँ हमारा बंगाली स्टाइल macher matha diye pui saag recipe ready हो चुकी है। आई होप मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर करना और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। जो लोग मेरे पिछले वीडियो वॉच नहीं कर रहे हैं जल्दी जाओ मेरे पिछले वीडियो वॉच करो ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए। Okay bye.